सड़क निर्माण में कई तरह के दिक्कतें होती हैं। जब सड़क के निर्माण होते हैं उस वक्त क्या होता है कि सड़क के किनारे जो भी गड्ढे होते हैं उसे पथ निर्माण विभाग के द्वारा मरम्मत नहीं किया जाता है और नगर निगम की बड़ी लापरवाही देखी जा रही है। ताज़ा मामला Patna के दीघा का है, जहां पंचवटी कॉलोनी दीघा बगीचा का बताया जा रहा है। एक दो वर्षीय बच्चा उस गड्ढे में गिर गया, जिसके वजह से उसकी मौत हो गई। ताज़ा मामला Dussehra से जुड़ा हुआ। Dussehra पूजा में जब उसकी मां अपने बच्चे के साथ घूमने जा रही थी, तभी जब वो अपने घर के लिए लौट रही थी, उसी वक्त बच्चा जो है घर से बाहर निकल गया और उस गड्ढे में जाकर गिर गया, जिसके बाद उसकी मौत हो गई और पूरे परिवार में मातम छा गया। ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से दो साल के बच्चे की मौत हो गई गड्ढे में गिरने से। स्थानीय लोगों का गुस्सा पूरी तरीके से फूट पड़ा और आक्रोश देखने को मिला। गुस्सा फूटते ही लोगों ने पूरी तरीके से अपनी आक्रोश दिखाना शुरू कर दिया और पथ निर्माण विभाग और नगर निगम की बड़ी लापरवाही देखी जा रही है। सड़क निर्माण के द्वारा जब भी कार्य चलते हैं उस वक्त कुछ न कुछ लापरवाही देखी जाती है, क्योंकि सड़क के किनारे जो भी गड्ढे होते हैं वो नगर निगम की जवाबदेही होती है। उस गड्ढे का कैसे निर्माण करें, उस गड्ढे को कैसे भरा जाए, ये कभी पथ निर्माण विभाग और नगर निगम नहीं सोचती है, जिसके वजह से आम लोगों को काफ़ी समस्याएं होती हैं। ख़ास तौर पर बरसात के मौसम में जब सड़क के किनारे गड्ढे होते हैं तो आने जाने वाले लोगों को और ख़ास तौर पर बाइक सवार जब बाइक से उधर से गुजरते हैं तो उस वक्त गाड़ी गड्ढे में गिर जाती है, जिसकी वजह से कई लोगों की मौत भी हो जाती है और एक्सीडेंट के तौर पर ये देखा जाता है। तो कह सकते हैं कि ताज़ा मामला दीघा के पंचवटी कॉलोनी का दो वर्षीय बच्चे की है, जो गड्ढे में जाकर गिर गया और उसके बाद उसकी मौत हो गई और पूरे परिवार में मातम का माहौल हो गया। दुर्गा पूजा के मौके पर जब वो घूम कर लौट रहा था, तभी अपने घर के लिए माँ और बच्चे साथ लौट कर आए और उसके बाद जो बच्चा दौड़ कर बाहर आया और उस गड्ढे में जाकर गिर गया। कई बार स्थानीय लोगों ने नगर निगम को इस बात की सूचना दी, लेकिन नगर निगम एक न सुनी और अंततः इतनी बड़ी घटना हो गई। अब पुलिस जो है पूरे मामले की छानबीन कर रही है। स्थानीय लोग हैं वहां के, उनका गुस्सा फूट पड़ा और क्या आप बीती उन्होंने बताई है, ज़रा उनके बयानों को सुनाते हैं हम आपको।
वगैरह देखिए यहाँ पर पूरा मच्छर है, आदमी जाने में कितना तकलीफ होता है, पूरा रोड पर पानी है, आदमी यहाँ से जाता है, बहुत बार बच्चे गिर भी जाते हैं, बहुत बच्चे को सर भी फट गया। और सिर्फ इसमें आते हैं नगर निगम वाले कहते हैं टैक्स चाहिए, टैक्स चाहिए, टैक्स किस बात के दे, जब हम सबका रोड नली गली बलबे नहीं कर रहा है, हम सब पानी हिल के रोज जा रहे हैं, किस बात का हम सब टैक्स दें।
लाइट के लेके।
लाइट छठिया देवी, वार्ड नंबर एक से।
कौन है आपका पार्षद कौन है? किस वार्ड में? जो बच्चे की आज जो घटना घटी है वो कहाँ पे घर है?
उनका पंचवटी कॉलोनी दीघा बगीचा में घर है, बगल में उनके नियर।
आपका कहाँ घर है वो? आप ही के बगल में।
जी।
क्या कितने बजे बॉडी मिली?
कितने बजे? डेढ़ बजे।
डेढ़ बजे मिली।
हाँ।
तो आपने साफ तौर से सुना कि किस तरीके से आप बीती उन्होंने बताई कि जो होल्डिंग टैक्स है सरकार लेने के लिए तैयार रहती है, नगर निगम का जो टैक्स है वो हम लोग देते हैं, लेकिन फिर भी नगर निगम हम लोगों की बातों को नहीं सुनता और आए दिन इस सड़क में हादसा होते रहता है। कई बार बच्चों की सर फट चुका है इस गड्ढे में गिरने से, लेकिन फिर भी उसके बावजूद भी नगर निगम और पथ निर्माण विभाग इसकी जो है वो सुध लेने को तैयार नहीं है। बड़ी लापरवाही कह सकते हैं कि नगर निगम की देखी गई है, जिसके वजह से इतनी बड़ी घटना का अंजाम हुआ है। साफ तौर से ये देखा जा रहा है कि किस तरीके से उनके परिवार में रो रो के उनकी बच्चे के माँ का बुरा हाल है। तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें The HD.